किचन छोटा हो या बड़ा तो साफ़ होना बहुत ज़रूरी होता है। ज़रूरी नहीं है बहुत ज़्यादा बड़े हों तो किचन में अच्छे अच्छे बर्तन रखे हों तो फिर ही हम इसकी सफ़ाई कर सकेंगे। सफ़ाई नज़र आए, किचन में सिंपल चीज़ें पड़ी हों, सस्ती चीज़ें पड़ी हों, छोटा भी हो तो हमारे किचन को नीट एंड क्लीन दिखना ज़रूरी होता है। तो मैं मुख्तलिफ़ मुख्तलिफ़ रेसिपीज़ और रेमेडीज़ जो हैं उनको ट्राई करती रहती हूँ। आप लोगों के लिए ट्रिक्स एंड टिप्स पहले मैं अप्लाई करती हूँ, उसके बाद आपको रिज़ल्ट मैं देख के फिर आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम जी, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त घर में होम रेमेडी लिक्विड वॉश बनाने का तरीका। यकीन करें कि इतना इजी एंड इतना सिंपल तरीका है ना, और इस ये तरीका यूज़ करके तो आप यकीन करें कि बाज़ारों से जो महंगे महंगे लिक्विड वॉश मिलते हैं, बर्तन वगैरह वॉश करने के लिए क्लीनर्स मिलते हैं, जो लिक्विड क्लीनर्स होते हैं बाथरूम क्लीन करने के लिए, किचन क्लीन करने के लिए और घर की दीवारों की सफाई सुथराई के लिए मिलते हैं। और यकीन करें कि जब ग्रोसरी में इस तरह की चीज़ें क्लीनिंग से रेलिवेंट चीज़ें लेते हैं ना, तो ज़्यादा बिल ही हमारा इसी वजह से बनता है। हर महीने हम हज़ारों रुपया जो है वो ये क्लीनर्स ही ख़रीदने में लग जाते हैं। और ये ज़ाहिर है कि सफाई सुथराई किसको नहीं पसंद, और सफाई वैसे भी निस्फ़ ईमान है, तो आप भूल जाएंगे इस क्लीनर्स को बनाने के बाद तमाम क्लीनर्स। अच्छा जी, ये dish liquid wash है। इसमें हमने सबसे पहले क्या करना है, एक गिलास हमने पानी डाला, उसमें एक जो है ना मेरे पास आधी टिक्की थी इसकी मैक्स की थी, उसको ग्रेट कर लेना। ग्रेट करके इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने क्या करना है कि दरमियानी आंच पे ना इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, पाँच मिनट बस इसको, ताकि अच्छे से बॉयल आके साबुन जो है हमारा हल हो जाए। चार अदद इसमें मेरे पास लेमन थे। आपने अगर आपके पास जूसी लीमू है ना तो सिर्फ उसके छिलके ऐड कर लें पाँच अदद, अगर नहीं है तो यहाँ पर ये ज़रा सूखे सड़े हुए मेरे पास पड़े हुए थे तो मैंने इनको जूस के समेत ही इसमें ऐड कर लिया है। इसका भी ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे, सारा असर लीमू का भी इसमें निकल जाएगा। अब हमने करना क्या है कि पाँच मिनट इसको अच्छे से पकाएंगे इस तरह से, ताकि लीमू का रस भी बीच में मिक्स हो जाए और छिलकों का असर भी इसके अंदर चला जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, साबुन हमारा मिक्स हो जाएगा। एक गिलास हमने स्टार्टिंग में डाला था, एक कप पानी जो है वो बाद में डाला था, पक गया सारा, मिक्स हो गया, उसको थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो फिर हमने क्या करना है, छलनी की मदद से उसे छानना है। छानना इसलिए है, लीमू के छिलके निकल जाएंगे, लीमू के बीज निकल जाएंगे, ठीक है। और इस तरह से हमारे पास जो है बड़ा ज़बरदस्त लिक्विड वॉश जो तैयार होने जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि नई नई बेल वो आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहें। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको मिक्स कर लिया हुआ है सारा, ये रेडी हो गया हुआ है। आधा प्रोसेस हमारा रह गया है वो और करेंगे। यहाँ पर एक चम्मच जो हमारा है वो क्या जाएगा, लाहौरी नमक या घर में जो भी आप खानों के में यूज़ करते हैं सिंपल नमक ले लें। दो अदद यहाँ पर हमने मीठा सोडा ऐड करना है। एक चम्मच जो है खाने का वो हमने नमक का लेंगे, दो चम्मच जो है वो मीठा सोडा ऐड करेंगे। इनको अच्छे से क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। एक से दो खाने का चम्मच जो है ना, टीस्पून छोटा चम्मच है तो उसको दो डाल लें। अगर चावलों या खाना खाने वाला जो चम्मच है ना वो उसका एक चम्मच ऐड करेंगे। इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। यकीन करें खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो ये हमारे लिए एक cleaner भी बन गया और हमारा dish liquid wash भी बन गया, और एक टिक्की के साथ कितना ज़्यादा ये बन गया है।
अच्छा जी, इसका रिज़ल्ट भी आप देखेंगे तो बहुत ही कमाल का नज़र आएगा। यहाँ पर आपने क्या करना है कि कोई भी इस तरह की आपके घर खाली बोतल पड़ी है, उसको इसका इस तरह का लिड या स्प्रे वाला जो है वो चढ़ाएँ तो आपका ये बन सकता है, स्प्रे बन सकता है, ठीक है। और यहाँ पर मेरे पास ये एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था तो मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। इसको क्या करेंगे, इसको हम इसके बोतल के अंदर डाल लूँगी ताकि ईज़िली फिर स्प्रे हो जाता है और हमारी जो किचन की सफाई और लिक्विड वॉश वगैरह जो है वो ईज़िली यूज़ हो जाता है। और जो मैं आप लोगों को बता रही होती हूँ ना, वो सब पहले मैं अपने घर में ट्राई करती हूँ, वो चीज़ें बनाती हूँ। मुझे वैसे भी शौक़ है नई नई चीज़ों को ट्राई करने का, तो यकीन करिए अगर मुझे कोई अच्छा रिज़ल्ट नज़र आता है ना तो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो ये छोटी सी वीडियो, छोटी सी टिप जो है वो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी और होपफुली आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब ये जो बच गया है इसके साथ मैं थोड़े से बर्तन पड़े हुए हैं वो वॉश कर लूँगी, सिंक वॉश कर लूँगी और थोड़ा सा जो है वो एक्स्ट्रा किसी चीज़ में डाल के रख लूँगी। और यकीन करें इसकी झाग भी बहुत अच्छी बनेगी, सफाई बहुत अच्छी होगी। आप दीवारें साफ़ कर सकते हैं, चूल्हे चूल्हा साफ़ कर सकते हैं। इसके साथ किचन के ऊपर जैसा कि हम खाना बनाते हैं, भाप स्टीम जमी चिकनाई जो है वो दीवार के ऊपर जो जम जाती है तो वो भी इससे अच्छे से साफ़ होगी। क्या करना है आपने, अच्छे से स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद आपने कोई सा भी गीला कपड़ा साफ़ कर, साफ़ कपड़ा लेके निचोड़ के तो उसके साथ दीवारें वगैरह साफ़ कर लेनी है, चूल्हा साफ़ करना है ना तो वो ईज़िली साफ़ हो जाएगा। लीमू इसको हम फेंकेंगे नहीं, ये हमारे लिए भी, ये भी इसको भी हम यूज़ करेंगे कि चूल्हा वगैरह अगर गंदा वो साफ़ कर लें, इससे कोई बर्तन पड़े हुए हैं उसको साफ़ कर लें और साफ़ सुथरे हो जाएंगे, इसलिए इसको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारे पास जी बेस्ट लिक्विड वॉश जो है वो रेडी हो गया। अभी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यकीन करें कि इसके इस्तेमाल से आपको बहुत फ़ायदा होगा। किचन जो ये टॉप काउंटर है इसको भी आप अपनी शेल्फ़ को अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। इस तरह से किचन की जो हमारे कैबिनेट्स होते हैं यहाँ पर स्प्रे करें, इनको साफ़ करें, फ्रिज साफ़ करें, ओवन साफ़ कर सकते हैं, चूल्हा साफ़ कर सकते हैं, चूल्हे के ऊपर वाली दीवार साफ़ कर सकते हैं। बहुत सी चीज़ों में ये आपको हेल्पफुल और इसकी ना खुशबू बहुत अच्छी आएगी, महकी महकी सी धीमी धीमी से आपके किचन से खुशबू आएगी और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इंशाअल्लाह ताला न्यू जो tips and tricks के साथ लाजमी हाजिर होंगी और आप इसको बनाएं, ट्राई करें और फिर आप मुझे दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। तो ओके जी, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला न्यू वीडियो टिप्स के साथ मैं ज़रूर हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।